भी सेथ़िंगे हैं काफी ज्यादा सिंपल इजी और क्विक हैं इसमें हम शिकल सिक्स के मल्टिपल यूज़ करेंगे इसमें हम एक उल्टि एक सीधि रोपी Link चाहि home फंदा उतारेंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, अब यह जो दो फंदे हैं, इन दो फंदों की भी स्लाई डालेंगे, एक फंदा निखा लेंगे, फिर दोनों फंदों को साथ में बैक साइड से बुनेंगे, तीच प्व línea गृष्ट निधा उतारेंगा अप्त लिज्य उटारेंगे ग्रांी इतना सा पैटर्न यहाँ से यहीि रिपीट उता जाएगा फिर दो फंदों के बीच में से एक प्ता निकालेंगे फिर दोनों फंदों को इकठे बुना इस तरह से फिर एक फंदा बिना बुने फिर अगला फंदा उल्टा फिर एक फंदा बिना बुने उताना है फिर दो फंदों के बीच में से एक फंदा निकालना है फिर दोनों फंदों को एक साथ बुनना है फिर एक फंदा बिना बुने, धागा आगे एक फंदा उल्टा, फिर धागा बीछे एक फंदा बिना बुने, फिर दो फंदों के बीच में से एक फंदा निकालना है, फिर दोनों फंदों को एक अथा बुन लेना है, फिर एक फंदा बिना बुने उतारना है, फिर एक फंदा विटा फिर एक फंदा बिना बुने दो फंदो के बीच में से फिर दोनों फंदो को एक साथ बुनना है इस तरह से लास्ट का फंदा सीधा यह पूरी रो इसी तरह से हमारी फर्स्ट रो कम्प्लीट होती है सेकंड रो बैक साइड से हमारी पूरी उल्टी रो बनेगी यह दो रो का डिजाइन है यही दो रो इसमें रिपीट होती जाएगी बहुत ही क्विक बहुत ही इजी ली यह बन जाता है आप इसको काडिगन में यूज़ कर सकते हैं आप इसको बच्चों की स्वेटर में यूज़ कर सकते हैं फिर से पहला फंदा लिया थर्ड रो एक फंदा उल्टा फिर एक बिना बुने उतारा फिर दो फंदों के बीच में से एक फंदा निकाला फिर दोनों फंदों को साथ में बुना फिर एक बिना बुने उतारा फिर एक फंदा उल्टा फिर दो फंदों के बीच में या यही रिपीट करते जाना फिर एक फंदा बिना बुने लिया दो फंदों के बीच में से एक निकाला फिर एक दोनों को साथ में बुना बैक साइड से, फिर एक फंदा बिन बुने, फिर एक फंदा उल्टा, यही पूरी रो में रिपीट करना है, जैसे हमारी फर्स्ट रो बनी थी इसकी सेम वैसे ही पूरी रो बनेगी, अगर आपको कुछ भी डिजाइन समझ नहीं आता तो आप उसको बार बार रिपीट करके वीडियो देख सकते हैं, या फिर पॉस करके फिर से प्ले कर सकते हैं, इसी तरह से हमारी पूरी रो भी कम्प्लीट होती है, नेक्स ट्रो बैक साइड से, यह फूर ट्रो है, यह पूरी की पूरी रो जो है, बैक साइड से आपने इसमें कुछ भी नहीं करना है, पूरी रो उल्टी बनानी है, जैसे हम नॉर्मली बुनते हैं, इस तरह से डिजाइन बन रहा है, एक बाप फिर से मैं आपको बताती हूं, फिर से पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा उल्टा, फिर एक बिन बुने उतारा, फिर दो फंदो के बीच में से एक फंदा लिया फिर दोनों फंदो को साथ में बुना, पिर एक फंदा बिन बुने, एक फंदा उल्टा, अब फिर से इस डिजाइन को बहुत एजिली नहीं दिख सकते हैं और बना सकते हैं, सेम वही रिपीटोर यह जो फर्स्ट रों ने बनाई थी और जो सेटिंड रों यह दो रों का डिजाइन है और पूरा इसी तरह से बनेगा कि आप देख सकते हैं इस तरह से कंप्लीट हो गया है इस तरह से देखने में आता है आप बहुत ही इजी आप इस डिजाइन को बना सकते हैं कंप्लीट होने के बाद हमारा यह डिजाइन इस तरह से दिखाई देता है और बैक साइड से इस तरह से